गुद मॉर्निंग नमस्कार प्यारे बच्चों कैसे आप सभी जल्दी से कनेक्ट हो जिए एक्जाम है अमारा ए डबलू ए एस आर्मी वेलफेर एजुकेशन सोसाइटी क्लास है हमारी आज थर्ड सब्जेक्ट है हिस्ट्री पीजिटी नाम है मनोच कुमार है मन में जो उत्पन हो हर एक विक्ति को अपने नाम का अर्थ पता होना चाहिए जो मन में उत्पन हो मनोच प्लस जय मनोच प्लस जय चलो कैसे आप तबियत सही है सबकी बढ़ाई बढ़ाई तो चलती रहेगी टेंसन ना लिया करो टेंसन लेने से कौन सी जिन्दगी अलो चैना और मन के हार हार है मन के जीते जीत अब हम जो आज विशेश शुरू करें है जो आपका रोपर बी तक तो हमने इतियास इतियास का आर्त इतियास के सुरूतं क्लाशीतिकेश़ बस यह तीन चियारा चीजिदें कराई पिक ए भी वेवस्थित होने में समय लग जाता है आज का जो विशेय अमारा उन देखो क्या है पहले हम थोड़ा सा आपको समझाएंगे फिर उस विशेय पर आएगे थोड़ा सा जब हिस्ट्री की हम सब्वियत करते हैं न बच्चों तो सब्जेक्ट जो होता है न मारा इतिहास हो जाए कोई भी सब्जेक्ट हो भारत का सिस्टम ऐसा है कि जो मैप बनाए बिना आप कोई भी विशेय धंग से नहीं समझा सकते हैं तो बिना मैप के तो कोई मामला जमेगा ही नहीं बच्चों अना मैप तो एक टीचर को आना ही आना चाहिए थोड़ा बात उपर नीची हो जाए कोई बात चलता है कि वेवस्ता होनी चाहिए ताकि आपका कोई भी क्यूस्चन गलत हो जाए चल जाएगा लेकिन ब्रॉइंग थोड़ी शी आपकी ठीक नीचाहिए अब पढ़ा क्या रहे हैं आपको कुछ पता भी है आइडिया लगा हम क्या पढ़ा रहे हैं कितने बच्चे आइडिया लगा सकते हैं कितने बच्चे अफगानिस्तान पाकिस्तान और यह आपको पताईए यह हमारा जो देश है बड़ा ही प्यारा देश है सब को अपना देश अच्छा प्यारा लगता हुए कोई ऐसा नहीं है जिसको अपना देश अच्छा नहीं लगता हुए सब को लगना भी चाहिए धरम भी यह है कि हर एक विक्ति को अपना देश अच्छा लगना चाहिए यह कुछ लोकेशन मैं आपको दर्शाता हूँ और क्या क्या कुछ याद आया क्या लिखंगा आप देख लेना इन जगें का नाम लिखता हूँ फिर देखना क्या बता रहा हुए सुथ कागेंदो दैमाबाद आलमगिर मांडा आपका हडपा मोहन जोद्रोव सुथ कागो हो लोथल दोलावीरा परभास पातन रोजदी रंगपुर कई जगें सुथ काके हो ठीक है चंदो हुडो आमरी कोट दीजी क्या बता रहा हुए यह चेजा आपको मित्ता थल काली बंगा बनवाली ठीक और राखी गचाट सक्वाड़ आजया है विए बिगेंगा को अच्वाड़ परप बिगदवाले परप अचिए धिवाड़ रोगचाट दीवा-परणवाड़ न दीवाड़ टीजी पाट्रेक अवाड़ अवाड़ दीवाड़ अर गड़ी बगवानपुरा ये हैं क्या कुछ आया समझ में क्या बता रहा हूं ये मैंने जगह बताई हैं कौन सी अड़पा सब्वेता दूसरा नाम सिंदू गांटी सब्वेता तीसरा नाम काश्य योगीन सब्वेता अब ये जो जगह है बक्चो ये सबसे आपका क्या है इस्ट सबसे साउथ ठीक है थोड़ा सा ये ज्यादा इधर हो गया ये यहां पराएगा दैमाबाद है और ये आपका सबसे वेस्ट और ये सबसे आपका नौर्थ हमारा विशय है इस समय मिलने वाली ये स्थल जो हाँ के अडपा सब्वेता के ये सब्वेता कहां थी कैसे थी क्या उत्कनन से मिलता है क्यूं हमें पढ़ने चाहिए और यहीं पर एक जगह और है भेरडाना ठीक और ये राखी गड़ी तुम्हें पता भी है की इन स्थलों में सबसे प्राचीनतम स्थल और सबसे बड़ा स्थल यहीं पर आंसर है सब बता होती क्या बच्चों पूजा सिक्सेना पस्चिम उत्तर सीमा से आये लोगों के बारे में बताए गए चलो बिटा अब बताओ कि मैं पस्चिम उत्तर सीमा से आये लोगों के बारे में बता रहा हूं या कुछ और बता रहा हूं पूजा बिटा connect आप इसी class से हुए हो AWS से एक बार जवाब दीजिए अब एक ही class में हो ना आप बेटा पस्चमी उत्तर सीमा से आयोए लोगों को अगर मैं बताता बेटा तो यहीं तक मैं प्रक्ता यह location अलग हो जाती अब जो मैं बता रहा हूँ वो मैं बात कर रहा हूँ हडपा सब्वेता की है ना क्या होती है सब्वेता क्या मामले होते हैं कैसे क्यों सेनाते हैं यह चीजें आपकी पेपरों में बहुत कुछ देब्स शुरुआत का आपका इंडियन इस्ट्री का टोपिक ही यह है बैक गराउंड में इसमें कुछ नहीं है अलाकि इंट्रोडक्शन में आपको बताया था मैं पाशान काल जिसमें पूरा पाशान मद्या पाशान नव पाशान फिर आपका लोह योग तंबर योग तंबर पाशान योग हलका फुलका मैं बताया था इंट्रोडक्शन में का आरोचNo कोचो य्ए क्या पता रहे हूं मैं कि आपकी जो विश्व की सबश्य हैं जैसे मेसो पोटामिया की राकषा हाँ एक मात्तर रहद पास अधना की लक्षन, फीचर्स, वो एटिकेट्स, वो चीजें भारती है, सिंध देश में, या सिंध छेतर के लोगों के जो गुन थे, वो आज भी मिलते हैं, जी इसी गलास में है, ठीक है बेटा, तो भारत के अंदर, आज जो आप सब्वेता और संस्कृति की बात करते हो, जब हम इस पढ़ाते हैं, कोई चीज की सुरुवात करते हैं, कि मैप बना कर जब हम आपको पढ़ाते हैं, अच्छा मैप ठीक बना बिटा पूजा, कोई कमी तो नहीं है, समझ में आता है मैप बना कर पढ़ाने से, मैप बनाना आना चाहिए नहीं आना चाहिए, ज़रूरी है या नह नहीं बना है कमिया हो सकती है कि सब्वेता कहते किसी है यह क्यों आपका यहां से शुरुआत होती है इस जब सब्वेता की बात करें सिविलाइजेशन जिसको इंग्लिश में बोलते हैं क्या होती सिविलाइजेशन पहरे बात तो हमें यह पतना जी कि सिविलाइजेशन का मीनिंग क्या है अर्थ क्या होती है और इसके बारे में हम क्यों पढ़ें और तीसरा हम क्या पढ़ें इसका मीनिंग क्या है और क्यों पड़े और क्या पड़े क्या होता है मीनिंग का अर्थ आप जब गाउं में रहते हो शादी विवा में जाते हो शहर की शादी में जाते हो या शहर में रहते हो तो आपका जीने का तोर तरीका एक ही है क्या या अलगलग है या रहता है घर में आप कैसे रहते हो गर में आप कैसे कपड़े पेहनते हो कोई मेंमान आप देखो पहली बात तो क्या है कि यह area है जहाँ पर इस सब बता के लोग रहते थे ठीक और सिब बता का मतलब क्या होता है कि आप का तोर तरीका क्या है तोर तरीका और क्यूं पढ़ें और क्या पढ़ें ये दोनों चीजें क्या दर्शाते हैं ये हमारी संस्कृतिक विरासत है संस्कृतिक विरासत बोलें ठीक या हमारी द्रोहर बोलें आज आप जो है तोर तरीके में हम क्या लेक आएंगे धर्म समाज व्यापार राजनिती ये लेके आएंगे ठीक कलाः संस्कृति ये होते हैं आर्थ सिविलाइजेशन कि किदी देश के लोगों का किसी छेतर विशेश के लोगों का तोर तरीका क्या है और ये सारे तोर तरीके संस्कृतिक विरासत ये हमारे दोनों मिलाकर क्या बन जाते हैं वक्चो जीवन से लिए आज जो आप पूजा पाठ करते हो उसमें शिव की पूजा करते हो नंदी की पूजा करते हो इसका सबसे पराचीनतम according to your history cbsc मैं जाएं तो आपका सिंदो से बता में इसके आउसेस मिलते हैं लिंग वैयोनिय के साक्ष सांक करते और आज है वह क्या करते हो वही जीवन जी रहे हो शिव जी की पूजा करते हो मातर शक्ती की पूजा करते हो यह कहां से आया कैसे पता चला यह जो स्थल है भिर आज तक जितने भी स्थल खोजे गए हैं हडपा सभ्यता का सबसे पुराचीन स्थल है साड़े साथ अजार बीसी साड़े साथ अजार बीसी में युदि हम खीच के ले जाएं तो आपका नव पाशान आ जाता है नव पाशान वो स्थाल है वो समय है जब मनुष्य ने स्थाई जीवन और खेती बाड़ी विदीवत रूप से सीख लिया था ठीक जो आपका कोल्डी हवा है यूपी में एक जगह है कोल्डी हवा यूपी में वहां पर धान के प्राचिंतम साक्षे मिले हैं जो लगबग 6,000 बीसी है और मेहरगड यह जो पाकिस्तान है यहां पर मेहरगड सिंद्र का इलाका यहां पर नव पाशान कालिस्थल जहां से कपास के सबसे पुराने साक्षे मिले हैं 5000 बीसी जो हडपा के पूरु वरती है और मेहरगड से ही गेहूं के साक्षे मिले हैं तो भारत आज भी गेहूं का यूज करता है कपास का यूज करता है बाजरे की रोटी खाते हैं जवार की रोजरी का गन्ने के यूज करते हैं क्या अडपशे बता के लोग गन्ना यूज करते थे कपास का पराचिनते हम साख्ष है, सिंडन, सिंडन का मतलब होता सिंदु, और सिंदु सबसे ही कपास सब निकला, इनानी जो दिया है सब्द, तो जहां कपास की केती हुँ, मेलुहा, मैसोपोटिया मेया की जो सब बतायश की समकालिन थी, और वहां एक मेलुहा सब्द यूज किया गया, मेलुहा, मोहन, जोदरोगोई का आ गया, और ये कि उस्चे ने पूछा हुआ है कि मेसोपोटामिया में जो मेलुहा है, वो क्या दर्शाता है, मेसोपोटामिया का अर्थ होता है, बच्चो, दो नदियों के बीच का उपजाओ जहता है, तो मेसोपोटामिया में जो टाइग्रिस और जजला और फर्रात दो नदियां है इराक में इराक का जो यह चेत्र है यह मैसोपोटामिय के लाता है यह भी लगबग लोग कैसा जीवन देते नगर विवस्ता कैसी थी इतने उच कोटी की नगर थी कि जो आपका चंडीगड जो नगर है ना आज वो चंडीगड भी जो है वह अडपा से ब्यताया मोहन जोदलों के नक्षे पर है यह भी क्यूश्चन पूचा वा है कि वरतमान में भारत में कोई सबसे सुंदर सहर है भारत का खूब सूरत मतलब की साफ सुतरा सूरत नहीं खूब सूरत नहीं साफ सूरत नहीं सुतरा सहर बताओ जरा पूजा भारत का सबसे क्लीन एंडिट सिटी कई सालों से वही आ रहा है कौन सा है जिसने चंडीगड को भी पीछे चोड़ दिया क्योंकि वहां बकाइदा ऐसी मनोवर्ती पैदा हो गई है देखो सिर्फ किताबी ज्यान से लोग जागरुक नहीं ब करते हैं लेकिन आचरण में नहीं हो तो फायदा क्या उसिक्षा का तो वरतमान में कौन सा ऐसा सहर जो भारत का सबसे खूबसूरत सहर है कि सफाई व्यवस्ता के साफ सी पता है पूजा किस सहर का सबसे नंबर वंदर जा दिया गया है सफाई मिशन मातमा गांधी के जो मिशन चल रहा था मारा कुपसूरत सहर बनाने साफ सुत्रे और चंडीगड़ा किस के बेस है मोंधोद्रों पे तो किसी भी जग है मिशेज क जीवन से लिग कैसी है वहाँ धरम समाज कल्चर कला संसकृति ये सब मिलाकर सब बनाता है लोग लडा कू थे या शान्ति पृइया थे लोग कहती बाड़ी करते ते या पशू चराते थे व्यापारवानी जय करते ते या नहीं करते ते कपड़े कैसे थे जीवन कैसा था बोजन कैसे था वेश बूशा कैसे थी आमोध परमोध के साधन कैसे थे गाड़ियां या साधन थे या नहीं थे या पैदली चलते थे तो यहां सारे आउसेश वेरी गुड़ भई आप तो बड़े इंटेलिजेंट अवेर हो क्योंकि आपके 10 क्योश्चन कहां से आएंगे कर हड़ पसद व्गाजीर ने की जो खोद कर खुदाई करकर अनुमान लगाते हैं वह कैसे पता करते हैं कहां पर क्या मिला हड़ पसद अपर हम कbels साक्षे मिले हैं तो जैसे बेरडाना से मठके आब उषण और कुछ वस्तर मिले हैं तो इसकाjal साधह साथह छार प्लस दो जार यानी किशाथह 9000 साल पहले यहां के लोग मिर्द बांड बनाने में सखस्म ते मिर्द बांड मठ का मठ कब अनेगा जब सब्सक्राइब करते हैं पर आप तक टाइम लगता है कोई बात नहीं वह बता होता है टेकनिकल नहीं होता है यह समय लगता कोई बात नहीं मैसेज आ सब साफ है कई सालों से अच्छा साफ क्यों है भाई है कि सर हम कंटिन्यू आपकी क्लास पढ़ रहे हैं वेरी गुड कंटिन्यूटी बेटा जरूरी है अगर आप कंटिन्यूटी नहीं रखोगे तो गडबड हो जाएगा मामला बड़ बड़ा जाएगा तो हडपाशम भ्यता में क्या पढ़ना है कि बही कहां से कौन से उत्कनन मिलें जैसे फरिधाना सबसे पुरान स्तल है मरिदमांड का मतल्य क्याव जान कारते हैं कि मिटि की मूर्ति detective looks आते हैं और ये काले लाल मिर्द बांड वाली संस्कृति मानी जाती है पॉलिश वाले लाल काले मिर्द बांड आपके उत्तर नौर्थ पॉलिश आएगा आपका उत्तर मोरिय काल में और गेर वे मिर्द बांड आएंगे आपका वैदिक काल में ठीक है और आपका चित्री क्लास रिकोर्ड हो गयोंगी बैटा वो भी पढ़ लेना उसमें थोड़ा सा एक ड्राफ्टिंग बताई कि क्या पढ़ना है कैसे पढ़ना है और क्या क्या सलेबस ठीक है आज विदिवत रूप से सलेबस आपका आज शुरू है तो हडपा से प्यता में क्यों पढ़े क्या प भूल जाना चाहते हो कि क्योंकि आपको समाजी का दिन क्यों पढ़ाया जाता है आप पीडी दरपीडी और प्रमप्राएं है रितिरवाज है वह एक पीडी से दूसरी पीडी ऐसी तो जाती आए 5000 साल हो गए हमारी सब्वेद्वाज को अगर हम ऐसे आज के सोगाल मोडन हो यहां पर लीपी के कुछ साक्षे मिले हैं इन से पता चलता है कि वहां के लोगों का जीवन कैसा था बड़ी-बड़ी इटे खुदाई से महांचोदलो मिलाया पूरा अडपा मिला है इनके नगर देखने जो मिलते हैं यह देखता भी कैसे लोग ते घर कैसे थे डबल डबल डबनद्यागल मलें अर्पा में डबल बनिलागर मने हैं ऐसे ही निया का सबसे प्राचिंतम गोधिबड़ां बंदरगां और इटो से निर्मित है यानि कि प्राकर्तिक निये मानो निर्मित है इसका मतलब वहां के लोग बंदरगाह बनाने में दक्ष थे कितने साल पुराने पांच जाल बंदरगाह बनाने में दक्ष थे बीच्टर एकट्टर क्लीर हो गई होगी कि अभी तक हमने क्या किया है आज यह आपकी फेर्थ क्लास तो यह जो लॉथल है आपका दुनिया का सबसे पराचिन बंद रहा है और इस लौत्तल से जो इन आपका क्या होता था व्यापार होता था बचो जो फारसकी खाडी अई और लूध की खाडी होता इस लोग नो पूण से मेसिवता है तो व्यापार ये करते थे वरिजय करते accents व्योट और की अच्छे थे वेश भूशाई नी की अच्छे थी समाज में आमोद परमोद मिलन के अश्विक्त परिवार होता था नगर गावी बाजन होता दुरुग होते थे दुरुग का मतलब किले बना जैते थे किले का मतलब इनको शुरुक्षया की जीन्दम आ रही थी हो ना जहीं मनदप होना जहीं उसे कबरि स्टान मिले हैं उडपडब मोंथा दूलो का मतले बी होता मुर्दों का टिला जीसमें साथ यह मतलब क्या वह साथ बार उजड़ा या बसा है या साथ बर उसमें कोई भी पताई ओ लेकिन इतनी बड़ी सब्बता मिल गई चलो जी प्रता में पढ़ेंगे बच्चों कैसे पता चलता यह खेती करते थे जो आउसेस मिले हैं श्वोओं के साथ शवोओं के साथ अनाज मिले आबूषण मिले तो इसका मतले यह परलोक नहीं था जब आग हम जानते हैं कि कईने के आगे जनम होगा लेकिन जो नास्तिक हैं वी कograf olmas ने कि नहीं मानते को जनम नहीं को इश्वर नी कूई चारव वाक भी था आपका जब आगे ॽख्ण गीप वो दुनिया ऐसी तैसी करा है बाड में कोई करम कोई पुर्ण पुण्य कोई पाप नहीं होता जो है यहीं पर है आज ही है आज ही खाओ मौज गरो मस्तर बाड में जाए दुनिया वो चार वात भी है उसको मानने वाले वी है कि जब तक जी हो गीप जो टेंस तंडलो तो जीवन में अजले दिरिष्टि को हो, यहां के लोग क्या करते हैं, जब आपके पशुमों के साध कुट्ते मिलें, तो रोपड से कुट्तेयों कि रहात मिला निकिवान कि पशुमों को भी पालते थेख, हला कि सबसे पहले कुट्ते का जो साक्षा भूरज हों से मिला, कस् तो इस टाइप की आउसेशों से खुदाई से उत्खनन से पता चलता है यहां कोई सब्वेता थी ऐसे जीवन जीते थे पर इनका अनुमान लगाया कैसे नश्ट हो गई प्राकृति का अबदा आ गई कोई बुगंब आ गया कोई महामारी आ गई या कोई आकर्मन हो गया या अपसमे लड़ मरे या कोई परमानुम लाओ गया या कोई विदेशी अला एलियन का कर्मन हो गया यह सारे तथ्य बताएंगे आपको तो यह चीजे पताई सब्वेता का मतलब क्या सब का आचरन कैसा है जीवन सहली कैसी है जीवन के तोड़ तरीके कैसे है खानपन वेश प अब हम चलते हैं कि पता कैसे चला इस सब्वेता का कि इस सब्वेता का पता कैसे चला वही कि यहां पर कोई कि सब्वेता थी है अब पॉइंट तो ऐसे ही मंतिने पेपरों में कि इस इतनी बड़ी सब्वेता का पता कैसे चलता है इस सिंदू नदी के किनारे गटना रहां गटिये हैं देखो अठारासो चोबिस में यह आपको पता है कि बंबई से थाने अठारा सो त्रेपन में आपकी पहली ट्रेन चले ठीक है बंबई उठारे ऐसे ही यहाँ पर भी कुछ गतिवी दिया है जो लाहोर से कराची यह और ही थी रेल्वे लाइन की तुदाई यह बाद है अठारा सो चपन की ट्रेन तो चल चुकिते अठारा सो त्रेपन में नहीं सर कोई डाउट नहीं वेरी गुड ट्रेन तो ठारा सो त्रेपन में चल लाहोर से कराची भी चल रही थी ठीक चाल्स मेशन एक वेक्ति है जाहर सी बात है सर कैसी बात है करें वेक्ति होगा अठारा सो चप्विस है चाल्स मेशन चाल्स मेशन न्यूमेस्मेटिक्स और कि नूमेस्मेटिक्स तो यह वाला कि शीक्ष्ण का दिन करने वाला फ्यम्स तो इस ने पहली बार इस छेतर में कि यह जो लाहोर से क्राची और यहीं पर आपका क्या है अइस ऐड़ रहा है आछ इस छेतर में चाल्स में शिन्हें कि यहां पर उच्छ एहसास हुआ कि यहां पर कुछ है भाई ती लेवी ले देख लियोंगा आइडिया लगाया होगा कुछ मिला होगा तो चाल्स में सिन्ने ठारा सुच्पविश में बड़ी संख्या में यहां से इटे पराप्त की लग टाइप की इटे पराप्त होई यह इसकी सुरुवात कि जो हडपा से बता है उसकी सुरुवात इस टाइप के रूप में चाल्स में सिन्न के इटों की पराप्ति से पहला एक क्लू मिला तो पहला क्लू देने वाला वेक्ति कौन है चाल्स में अठारा सो चब्विश में चलो हो गई बात और यह आतारा सो इकतिस में एक और व्यापारी है यह तो चब्विश है दूसरा है अठारा सो इकतिस में अठारा सो इकतिस में है अलेक्जेंडर करनल बर्ण्स करनल अलेक्जेंडर बर्ण्स यह आपका कहां जाता इकतिश में मीटिंग करने के लिए महाराज आरणजीत सिंग रणजीत सिंग से मिलने जाता है जो पंजाब के शेर मने जाते है जब महाराज रणजीत सिंग से मिलने जाता है तब भी उनकी नजर हड़ अपर अपड़िये है दूसरा क्लु यह उक्डु है लेकिन इन की व्यापारी था ये ये था व्यापारी और बेचारे की काबूल में चाकू मार कर हत्या कर दी काबूल में इसकी हत्या हो गए लेकिन उससे पहले ये क्लू दे गया अठारा सो इकत्तिश में चाल्स में स्वरिये कंदल पंच और तीसरा क्लू मिलता है अठारा सो त्रेप यहां पर है मेजर बर्टन बर्टन बंदू है यह मेजर नहीं हम इसको बर्टन बंदू बोलेंगे बर्टन बंदू है काम करने वाले इंजीनियर इन इंजीनियरों न जब यह खुदाई की तो यह तीसरा क्लू देते हैं अठारा सोच पन में ठीक और इन्हों ने क्या कहा कि जो जो जोन बर्टन और विलियम बंदू यह दो वेक्ति हैं बर्टन बंदू जोन और विलियम दो भाई हैं यह अपनी ठेकेदारी भी खुदाई कर रहे हैं अब रेल्वे की डिगिंग होगी वही तो खुदाई करेंगे तो कुछ तो मिलाईगा तो इन्हों ने फिर कुछ परमान मिला 1856 में जी यहां को कुछ है चलो भी मान लिया यह जो किलोमेटर गिज़ है 640 किलो केली मिटर दूर आपस में महन जोदलो और णार यहां अक्राची यहाँ लाहूर और कराची के मद्दा ख़िक तीसरा क्लू देती है जिस से पता चलता है सर आप से रिक्वेस्ट एक सो सतर क्यूस्चन आएंगे आप टाइम ज्यादा पड़ा क्लास का केवल दो मां है अच्छा जितना उसके ज्यादा पॉइंट जानना चाहा है आपके आपके नोट से मिल जाएंगे आपको कम लग रही है क्योंकि टीचर को सारी चीजें बतानी पड़ती है हर टाइप के बच्चे होते हैं कोई तो जल्दी समझता है को तो लेट समझता है चलो कोई नहीं तो तीसरा पॉइंट यह हुआ अब ऐसे में तीन पॉइंट क्ल यह कि सबसे पहले जानकर इतक इसने दी क्योंशन आया हुआ आपका चाल्स मेशन का 1826 में बटन बंदू और आपका एलेकजंडर का मामला भी क्योस्टन में बंता है तो हडपा की तीले की खोज सबसे पहले किस ने दी आपका मेजर किसने चाल्स मेशन ने अब अब 8806 गटती है आपका आर्की लोजीकल सर्वे ओफ मीडिया बारतिय पुराततवी बाग इसकी जो स्थापना है वो लाड डल होजी के समय हुई ठीक जो कारियकाल है 1848 से 1856 के बीच तो भारतिय पुराततव विबाग को यह जानकारी मिली यहां से अब यह जो जानकारी दी तो पुराततव विबाग के अद्यक्स कौन है उस वक्त तो आपके जर्नल कनिंगम जर्नल कनिंगम को यह जानकारी मिली 1853 से 1807 के बीच तो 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 37 के बीच आपके यह कनिंगम इसके कियां भारतिय पुराततव विबाग के अद्यक्स अलेक्जंडर कनिंगम इन उन्हें इंडिया फिर 1861 में जाकर और खुदा ही होती है और ये धीरे-धीरे इनकी पातने को आप पता चलता है और लास्ट में 1921 में इसके बाद 1921 में सर जान मार्शल बारतिये पुराता तक भी बाग इंडियन आर्केलोजिकल डिपार्टमेंट के हैड बनते हैं और इसके अधीन दो व्यक्ति काम करते हैं सर जान मार्शल के दिन एक आरडी बनर जी और एक डियार सानी इन दो व्यक्तियों ने काम शुरू किया 1921 में तो डियार सानी दयाराम सानी ने 1921 में किसकी कोज की और आरडी बनर जी ने 1922 में किसकी कोज की जल्दी बता हुए तो यह तीन पॉइंट है एक चार्ल्स मेशन का एक करनल अलेक्जेंडर का और एक आपका जॉन और विलियम बर्टन का तीनों का मामला पारती पुरातती भी बाग में आया अठारा सवाट तालिस कोई प्रोब्लम दुनिया में से नहीं सोलना हो तो निद कम कर दो पढ़ना ज्यदा कर दो हो जाएगा दो मीने के दिक कर दो मीने तो लोग वरत भी कर लेते हैं कोई बड़ी बात नहीं हो जाएगा तो यहां पर क्या है मोहन जोड़ो की खोज पहले हुई हडपा की पहला स आपका मोहन जोड़ो और डी बनेरजी ने यह दूसरा स्तल है कैसे याद रखो कि देखो इसमें है और इसमें है इसमें टी है तो दी पहले आएगा एच बाए आएगा आर बाद में आए गा एम बाद में आएगा तो कनफ्यूज नहीं हो गए 1922 में मोहन जोड़ो और 1921 प रखा हडपा से बता हडपा से प्यता इसके नाम पर रख दिया क्यूं कि जो मोश्ली जो इसके स्थल है वो कि सिंदू गाटी के सिंदू नदी के तठ पर थे इसलिए इसको सिंदू नदी गाटी सब बता कहा गया लेकिन जैसे जैसे पुअधा हुई तो पहला नाम इसके रखा का सिंदू गाटी सब बता फट अ मार्टिन विरर न जे नाम दिआ था बथ्चो मार्टिन विलर नहीं नाम दिया यह बबढ़ी सिंदू गाटी सब ड़्धा- लेकिन पता चला कि शिंदु के अलाव अभी स्थल है दोला वीरा भी है लोथथर भी है अलमगिर है अलग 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 स्थल है तो बाद में फिर इसका वापिस नाम क्या रख दिया यह तूखिए अलग अलग जगह पर हुए नाम तो इसको हडपा से ब्यता इसका दूसरा नाम रखा का झायोनने की काट का पलकी अब यहीं होता है कि तीसरा नाम क्या था इसका का यूज़गरने केकर न से करण यह परचूर मात्रा में यूज़ होता है था इसको हम आशले का यूगी सब्विता भी कहते है। तो तो कासा आपका मिश्र दातु है तंब और टीन की तंब और टीन को मिलाने का घ्ञान था मिलाने का घ्राइब यह पास से कहीं ना कहीं बठियां भी थी गलाने की जिसमें तंब और टीन का यूज हो जाए मोहन जोद्रों के बेनर्जी के वेनर्जी है हां रखलदास बेनर्जी मोहन जदलों में हैं और यह दियार सानी दैयाराम सानी तो अलग-अलग नाम है इस यह इंट्रोडेक्शन कि कहां से कैसे मिला तो अब जो जो पॉइंट है कि सिब्विटा का विष्तार छेतर या विस्तार देख लेते हैं कि है में चैनल विश्तार था Самय या काल निर्धहर्ण कि इसका समय या काल निर्धार्ण कैसा है है कि हाक्या समय मैना घया subscribe इतनी बड़ी सब्सक्राइब है तो समय में तो आजाएगा तीती किस तीथी से इसका Ch execut ax अलगई-अलग कुश्चन आजाते हैं तो पहला चरन होता है बच्छो पूरु ःपपा पूर Ben पाकिस्तान और इंडिया तीन देशों में इसके से पाकिस्तान में अफगानिस्तान इंडिया यह काह आपने भी बताएंगे पहले तीथी देखो कि किसने क्या थी बताई आई है अडपा से बतागे कैसे कैसे क्युस्टिन आपके आए होए हैं ये भी चीजें जरूरी हैं बच्चो तो जो सर जानमार्सल है जो इंपोर्टन्ट हम ही बताएंगे हम सर जो जानमार्सल है वो कहते हैं कि सम बहुत है इसका समय जो है बच्चो वो 3250 से 2750 बीसी माना जाता है 3250 से 2750 ठीक दूसरा अलग-अलग समय है दूसरा है रेडियो कार्बन जो हम सी 14 सी थी बोलते हैं कार्बन 14 यह यह जो है यह क्या कहता है रेडियो कार्बन कि जो समय है 3350 से 1750 बीसी बीसी का मतलब होता है बिफोर क्राइस्ट ठीक थर्ड है वीलर मार्टिन वीलर मार्टिन वीलर है यह कहते हैं बच्चो पच्चिस सो से 1500 पच्चिस सो से 1500 बीसी फोर्थ जो आपका एंसी आर्टि वो क्या कहते हैं कई बार पूछाओ है कि एक तो एंसी आर्टि का पूछाओ और एक मार्टिन वीलर का पूछाओ है एंसी आर्टि कहते हैं पच्चिस सो से अठारा सो बीसी यह चार तो हैं इंपोर्टेंट बई कई जगें पुछा हुआ है ठीक और ज्यादा हमें पढ़ने की जरूरत भी नहीं है एक वी ये समित हैं वो भी थोड़ा सा कई बार आ जाता है यह भी इसको पच्चिस सो से पंदरा सो बीसी कहते हैं अब हड़पा से बता के यह जो बेसिक टाइम बताएं में ती थी अब ती थी मिश्में दो टाइप की क्युछन बंते हैं एक ओवराल और आल टाइम बनता है ते ती सो से लेकर सतरा सो बीसी है ठीक है लेकिन इसका परीपकों समय परीपकों का मतलब होता है जब यह बिलुकुल मेच्वोर थी अच्छे डेवलेप्मेंट फेज में थी वह आपकी मानी जाती है आपका पत्चीस सो से लेकर अठारा सो बीसी में यह कहते हैं कि पूरी तरह मेच्वोर मानी जाती है यानि कि लगबगी आपका रेडियो कार्बन वाला या एंसी आर्टी वाला तो मेच्वोर जब यह फुल फ्लो में थी जैसे आप मेच्वोर जाते हैं जी तो सबसे ज्यादा यह समय पूछे जाते हैं मार्टिन वीलर का एंसी आर्टी का रेडियो कार्बन का सरजान मार्शल का तो ओवराल ते ती सो से सत्रा सो बीसी तक जाता है क्लियर यानि कि यह गठता जाएगा बीसी का आप समत्चुके होगे और जो जब चरण की निरधान करते हैं कि इनका चरण क्या है काल खंड का चरण क्या है वो चीजें भी जरूरी है तो इसमें पहला आता है आपका पूरु हडपा यह अनि कि हडपा से पहले अब एक दम से तो आईगी नहीं होगी सब गयता कहीने कहीं डेवलेप्मेंट करम में होता तो इसमें होता है तो पूरु हडपा जो समय है बच्चो इसका पहला चरण माना जाता है और यह आप परतवन है यह मेहर गड की तराही में स्थित मेहरगड जहां सबसे पहले किसके साक्षे मिलते हैं कपास के और मेहरगड की तरह है मेहरगड है कहां मोहन जोदलों से उपर थोड़ा सा नोर्थ वेस्ट में और यह पहला चरण माना जाता है और यह लगबग जाता है 5000 बीसी अभी बताया था मैंने तो मेहरगड है यह पूरू हडपा मने जानी कि हडपा से पहले के लोगों का मोहन जोड़ों से 150 मिल उत्तर की तरफ क्लियर तो भारति स्थाई किर्शी का परमान साक्षे यानि कि लोग जो से कपास की खेती या गेहू की खेती दोन्यों के साक्षे यहां से मिलें दूसरा आरमभीक अडपका पूरो हडपा की जेगा दूसरा चरण है आरमभीख अडपा जो आरंभिक अडप्पा है बक्चों ये मना जाता है आपका आमरी कोड दिजी और निचली सिंदू गाटी यह जो शिंदू गाटी मिलती ही देख यहाँ पर यह जो एरिया है यह आमरी कोड दिजी और यहाँ आपका मेहरगड आएगा यह मेहरगड है और यह आमरी कोट दीजिए तो इसमें आरंबिक अड़कपा में आएगा आमरी एंड कोट दीजी निचली सिंदुगाटी ठीक यह लगबग जाता आपका 3000 या 3500 बीसी के आसपास का समय है कि थोड़ा सा और नजदीक आ रहे हैं अब तीसरा कोई डाउट भी यहां तक सही चलरी क्लास तो पहला चरण दूसरा चरण और तीसरा चरण आता है आपका काली बंगा परिपकु हड़क का जिसको बोलते हैं कि परिपकु हड़का जिसमें आपका काली बंगा जो राजस्थान की जगह हैं वो यहां पर माना जाता है अलांकि काली बंगा एक ऐसा स्थल है जो आरंबिक अडप्पा में भी है परिपकु हड़का में भी है और पास्च अडप्पा में वह यह तो काली बंगा ऐसा स्थल जो लगबग में पाइंट आपका 2600 से 1700 बीची लगबग आपका यह समय माना जाता है वही जो 2500 से 1700 बीची या 2600 बीची परीपक हडपा माना जाता है काली बंगा के जिसमें है यह है पूरो हडपा और उत्तम तरह से शुरक्षी यह निकी पहले का भी इस्तल है पस्त का भि है और परीक पक्कों का भी चullah है बद्चों उत्तर हडपा इस उत्तर का मतलब होता है परवर्ती का मतलब है था बाद पोष्ट ain paperwork और यह आपका अठारा सो बीची के बाद करें और इसमें आए गापका लोथल के लुद्शल जो स्थ खल थाला है काली बंग भी ए इसमें तो काली बंग है औ बीच में भी और नीच में तो यह लोथल जो है स्थल लास्ट में उत्ता है और यह लगबग 1700 बीसी के बाद या 2100 के बाद शुरुआत होई इसको हम 1900 से 1300 बीसी भी बोल सकते हैं 1800 बीसी के बाद या फिर 1900 से लेकर 1300 बीसी यह चरण माने जाते हैं तो पूरो हडपा चरण आरंबिक हडपा परीपक हडपा उत्तर या पोश्ट हडपा यह समय हो गया अफगानिस्तान पाकिस्तान और इंडिया में इसके स्थल हो गए सबसे जादा स्थल इसके इंडिया में है इंडिया में सबसे जा स्थल राखी गडी पाकितान में सब सीवड़ास तल मोहन जोदलों को मिला कर सबस्वड़ास तल राखी गड़ी ही आएगा जो मौहन जोदलों से भी बढ़ा है अब बताओ जरा कोई डाउट है आज की क्लास समय हो गया तो इंट्रोडेक्शन ओप मोहन जोदलो हो गया उसके स्थल हो गई खोज हो गई और समय और काल का निर्धारण हो गई कोई डाउट बिटा इसलिए अगली क्लास में हम इसमें अब शुरू कर देंगे अलग अलग स्थल और विशेष्टाएं कि कहां से क्या मिला है बहुत इंपोर्टेंट क्लास होगी मिश मत करना बोलो भाई पूजा कई कई जगा यह भी कहा गया है कि यह जो मिस्र की जो सब्वेता है मैसो पुटामिया उसकी कलोनी है ऐसा नहीं है उसके पक्स में क्या माम ले थी तो अब अगली क्लास एकनॉमिक्स की होगी मिलते हैं उसमें बिटा नमस्कार झाला नमस्कार